स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज हम JCERT class 8 हमारे sansadhan भूगोल के chapter 1 संसाधन के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप बहुवैकल्पिक प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और अगला वीडियो आपको किस सब्जेक्ट का और कौन से चैप्टर का चाहिए ये भी हमें कमेंट में जरूर बता दें ताकि जितना जल्दी हो सके हम उस पर वीडियो बना सकें। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से प्रश्न हैं और उसके उत्तर क्या होंगे। इसमें पहला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा मानव निर्मित संसाधन है? कैंसर उपचार की औषधियां, झरने का जल, उष्णकटिबंधीय वन, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है कैंसर उपचार की औषधियां। इनमें से कैंसर उपचार की औषधियां मानव निर्मित संसाधन है, बाकी सभी झरने का जल और उष्णकटिबंधीय वन ये प्राकृतिक संसाधन है। अगला प्रश्न है, जैव संसाधन होते हैं जीव जंतुओं से व्युत्पन्न, मनुष्यों द्वारा निर्मित, निर्जीव वस्तुओं से व्युत्पन्न, इनमें कोई नहीं। इसका उत्तर है जीव जंतुओं से व्युत्पन्न। जैव संसाधन जीव जंतुओं से व्युत्पन्न होते हैं। अगला प्रश्न है, लद्दाख में पाया गया यूरेनियम उदाहरण है वास्तविक संसाधन, संभाव्य संसाधन, नवीकरणीय संसाधन, सर्वव्यापक संसाधन। इसका उत्तर है संभाव्य संसाधन। लद्दाख में पाया गया यूरेनियम संभाव्य संसाधन है। संभाव्य संसाधन वैसे संसाधन होते हैं जिसका वर्तमान समय में उपयोग तो नहीं किया जा रहा, लेकिन भविष्य में इसका उपयोग किया जा सकता है और इसलिए लद्दाख में पाया गया यूरेनियम संभाव्य संसाधन के उदाहरण है। अगला प्रश्न है, वैसे संसाधन जिनकी मात्रा ज्ञात हो और वर्तमान में उपयोग किया जा रहा हो कहलाते हैं संभाव्य संसाधन, वास्तविक संसाधन, संरक्षित संसाधन, इनमें कोई नहीं। इसका उत्तर है वास्तविक संसाधन। वास्तविक संसाधन वैसे संसाधन होते हैं जिसकी मात्रा ज्ञात हो और वर्तमान में उपयोग किया जा रहा हो। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन अनवीकरणीय संसाधन का उदाहरण नहीं है? पेट्रोलियम, कोयला, वन, प्राकृतिक गैस। इसका उत्तर है वन। वन अनवीकरणीय संसाधन का उदाहरण नहीं, बल्कि वन एक नवीकरणीय संसाधन है। बाकी पेट्रोलियम, कोयला और प्राकृतिक गैस ये सभी अनवीकरणीय संसाधन हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में अनवीकरणीय संसाधन कौन है? सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, पेट्रोलियम, भूमिगत ऊर्जा। इसका उत्तर है पेट्रोलियम। इनमें से पेट्रोलियम अनवीकरणीय संसाधन है, बाकी सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा और भूमिगत ऊर्जा ये तीनों नवीकरणीय संसाधन हैं।
अगला प्रश्न है, नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण निम्न में से कौन नहीं है? सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, कोयला, बायोगैस। इसका उत्तर है कोयला। इनमें से कोयला नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण नहीं है। बाकी सभी सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा और बायोगैस ये तीनों नवीकरणीय संसाधन के उदाहरण हैं, जबकि कोयला अनवीकरणीय संसाधन है। अगला प्रश्न है, वैसे संसाधन जिनकी प्रकृति शीघ्रता से नवीकरण कर लेता है कहलाता है क्षरित, अनवीकरणीय, नवीकरणीय, इनमें कोई नहीं। इसका उत्तर है नवीकरणीय। वैसे संसाधन जिनकी प्रकृति शीघ्रता से नवीकरण कर लेता है वह नवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, वैसे संसाधन जिसका एक ही बार उपयोग संभव हो और भंडार सीमित हो कहलाता है नवीकरणीय, पुनर्नवीकरणीय, पुनरुपयोगी, अनवीकरणीय। इसका उत्तर है अनवीकरणीय। अनवीकरणीय वैसे संसाधन होता है जिसका उपयोग एक ही बार उपयोग संभव और भंडार सीमित हो। अगला प्रश्न है, वैसे संसाधन जो सभी जगह पाए जाते हैं कहलाते हैं स्थानीय, सर्वव्यापक, सीमित, क्षयशील। इसका उत्तर है सर्वव्यापक। वैसे संसाधन जो सभी जगह पाए जाते हैं सर्वव्यापक संसाधन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, निश्चित स्थानों में पाए जाने वाले संसाधन को कहते हैं सर्वसुलभ, सर्वव्यापक, स्थानीय, सर्वमान्य। इसका उत्तर है स्थानिक। वैसे संसाधन जो सिर्फ एक निश्चित स्थानों में पाए जाते हैं स्थानिक संसाधन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, प्रौद्योगिकी संसाधन है मानव निर्मित, मानक, संभाव्य, प्राकृतिक। इसका उत्तर है मानव निर्मित। मानव निर्मित वैसे संसाधन होते हैं जो मानव यानी कि मनुष्यों के द्वारा निर्मित किए गए हैं, और यहाँ पर प्रौद्योगिकी मनुष्यों के द्वारा निर्मित किए गए संसाधन है, इसलिए प्रौद्योगिकी मानव निर्मित संसाधन है। अगला प्रश्न है, अजैव संसाधन कहलाते हैं निर्जीव वस्तुओं से निर्मित, मानव निर्मित, जीव जंतुओं से निर्मित, इनमें कोई नहीं। इसका उत्तर है निर्जीव वस्तुओं से निर्मित। निर्जीव वस्तुओं से निर्मित संसाधन अजैव संसाधन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन स्थानिक संसाधन नहीं है? जल, लोहा, अभ्रक, मैंगनीज। इसका उत्तर है जल। इनमें से जल स्थानिक संसाधन नहीं है, बाकी लोहा, अभ्रक और मैंगनीज वह स्थानिक संसाधन है। जल स्थानिक संसाधन ना होकर के सर्वव्यापक संसाधन है, क्योंकि जल लगभग सभी जगह पर पाए जाते हैं, जबकि लोहा, अभ्रक और मैंगनीज ये तीनों स्थानिक संसाधन हैं, क्योंकि ये तीनों ही खनिज पृथ्वी के कुछ विशेष हिस्सों में ही पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, मानव स्वयं में एक है विकास, ह्रास, संसाधन, इनमें कोई नहीं। इसका उत्तर है संसाधन। मानव स्वयं में एक संसाधन है जो अन्य संसाधनों को बहुमूल्य रूप प्रदान करते हैं अन्य संसाधनों को उपयोगी बनाते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट में ज़रूर बता दें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।